Hello friends, welcome to helloscholar. Helloscholar आप सबकी डिमांड पर लेकर आया है SBI Clerk की Eligibility Criteria पे एक डिटेल्ड वीडियो। मैंने SBI Clerk की notification पे एक वीडियो डाली थी, तो उसमें बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज थी कि मैम Eligibility Criteria प्रॉपरली समझ में नहीं आ रहा, आपका कोई डाउट हो और helloscholar उसको ना क्लैरिफाई करे तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो पेश है Eligibility Criteria पे एक डिटेल्ड वीडियो। चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम क्या जानेंगे, देखिए Eligibility Criteria देखेंगे क्वालिफिकेशन वाइज, ठीक है। तो क्वालिफिकेशन वाइज बच्चों क्या चाहिए आपको, आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए आपका एक किसी भी ऐसी यूनिवर्सिटी से जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा ऑथराइज्ड है, ठीक है। जो बच्चे ग्रेजुएशन नहीं कर रहे, इंटीग्रेटेड डुअल डिग्री प्रोग्राम या सर्टिफिकेट कर रहे हैं, आईडीडी जिसे हम बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में, तो उनकी जो डेट ऑफ पासिंग है वो होनी चाहिए 30/11/2022, उससे पहले वो पास हो जाने चाहिए, ठीक है बच्चों। अच्छा, जो बच्चे फाइनल ईयर में हैं, फाइनल सेमेस्टर में हैं अपने ग्रेजुएशन के, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। बट कंडीशन क्या है बच्चों कि 30/11 यानी कि 30/11 बोले तो नवंबर 2022 तक आपका जो रिज़ल्ट है वो आ जाना चाहिए, आप पास हो जाने चाहिए, ठीक है। अच्छा, जो डेट ऑफ पासिंग होगी ना बच्चों, वो कैसे कंसिडर करी जाएगी? जब भी आपका सर्टिफिकेट आएगा, मतलब जब भी आपकी मार्कशीट आएगी, तो उसमें ना date of declaration of marks, date of declaration of result ये लिखा होता है, कौन से डे पे रिजल्ट एक्चुअली में डिक्लेयर हुआ था, तो उसको कंसिडर किया जाएगा एज डेट ऑफ पासिंग, ठीक है। क्लियर है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। चलिए अब हम जाते हैं Age Limit पे। Age Limit कितनी होनी चाहिए बच्चों, आप इस डेट को देख लीजिए, 1/8/2022, ठीक है। इस डेट से पहले पहले तक, इस डेट तक आपको 20 साल का हो जाना पड़ेगा, यानी अगर आप 20 साल कंप्लीट कर जाते हैं इस डेट तक, तो फिर आप इस एग्ज़ाम के लिए you can sit for this exam, आप एलिजिबल हैं। आप इस डेट तक यानी कि 1/8/2022 तक, 22 से पहले पहले आप 28 साल से ऊपर के नहीं होने चाहिए, ठीक है। You should not cross 29। आप अगर इस डेट तक 28 ईयर्स के हैं तो फिर आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखते हैं एज रिलैक्सेशन जो कि इम्पोर्टेंट है। देखिए एज रिलैक्सेशन कितना दिया जाएगा, एस सी एस टी को 5 ईयर्स, ओ बी सी को 3 years, P W D general category, E W S economic backward section 10 years, P W D S C S T वाले को 15 years, P W D O B C category वालों को 13 ईयर्स, ठीक है। ये तो हो गया एज रिलैक्सेशन। अब बात करते हैं एक्स सर्विसमैन या डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन की। जो एक्स सर्विसमैन है उनको कितना पीरियड दिया जाएगा, जितनी भी उनकी, अ, जितना भी उनका term of like, term of service है किसी भी डिफेंस सेक्टर में, आर्मी में, नेवी में, एयरफोर्स में, ठीक है, that period plus the 3 years more, ठीक है। प्लस अगर हम एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं, डिसेबल्ड एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं, तो उनको एट इयर्स एक्स्ट्रा मिलते हैं अपनी सर्विस, अपना जो भी उनका सर्विस का टाइम होगा प्लस दी एट इयर्स, ठीक है। तो मैक्सिमम एज कितनी हो जाती है उनकी, जितने जब तक वो एस सी एस टी हैं और एक्स सर्विस मैन है, डिसेबल्ड हैं, उनको मिल जाता है फिफ्टी इयर्स तक मैक्सिमम Age Limit हो जाती है उनकी कि वो फिफ्टीन ईयर्स तक अपना एग्जामिनेशन दे सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं वुमेन की, जिसमें कि वुमेन विडो है, डाइवोर्स्ड है, जुडिशली सेपरेटेड है अपने हस्बैंड से, और डिवोर्स होने के बाद या सेपरेशन के बाद उन्होंने दोबारा शादी नहीं करी है, she is single after the divorce और आफ्टर द सेपरेशन, ठीक है। तो उनको मिलता है सेवन ईयर्स मोर, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी के लिए हो जाता है thirty five years, E W S के लिए हो जनरल कैटेगरी और ई डब्ल्यू एस के लिए हो जाता है thirty five years, O B C के लिए हो जाता है thirty eight years maximum age limit, S C S T candidates के लिए हो जाता है forty years maximum age limit कि वो फोर्टी ईयर्स तक अपना एग्ज़ाम दे सकती हैं। ओ बी सी, ओ बी सी से अगर बिलोंग करती है, ओ बी सी कैटेगरी से, तो थर्टी फाइव ईयर्स तक दे सकती हैं, सॉरी थर्टी एट ईयर्स तक दे सकती हैं। अगर जनरल कैटेगरी और ई डब्ल्यू एस यानी इकोनॉमिक बैकवर्ड सेक्शन से बिलोंग करती हैं तो वो थर्टी फाइव ईयर्स तक दे सकती हैं, ठीक है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई कन्फ्यूजन नहीं, सारी बातें मैंने क्लियर कर दी। नेशनैलिटी की बात करते हैं, जो सिटीज़न ऑफ इंडिया हैं, नेपाल, भूटान, ये दे सकते हैं एग्ज़ाम। अगर आप तिब्बतन रेफ्यूजी हैं और जनवरी वन से पहले पहले नाइनटीन सिक्सटी टू से पहले पहले इंडिया आ गए थे, अगर आप विद द इंटेंशन, आपका जो इंटेंशन क्या है, permanently setting in the country, यानी आप परमानेंटली यहाँ पे सेट होने के लिए, सेटल होने के लिए आए थे, आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। कोई भी इंसान जो कि इंडियन ओरिजिन का है और उसने पाकिस्तान, बर्मा यानी Myanmar, Sri Lanka, United Republic of Tanzania, Uganda या केनिया, यहाँ से उन्होंने माइग्रेट किया है इंडिया में रहने के लिए, तो वो लोग भी ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, है ना। देखो कितनी अच्छी बात है। अगर हम नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट की बात की जाए दोस्तों, तो देखो SBI Clerk में एग्ज़ाम के लिए कोई as such number of attempts का कुछ नहीं है। आपका जो Age Limit है वो ही आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि तब तक आप जो है वो अपना एग्ज़ाम दे सकते हो, एक सर्टन एज तक, एक सर्टन कैटेगरी की अगर आप हो तो, ठीक है। और फिर कोई टेंशन नहीं है, बस इतना ही है एलिजिबिलिटी में, सिंपल है। आप देख लीजिए, अगर आप एलिजिबल हैं आप इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करिए, सिंसियरली सीरियसली प्रिपेयर करिए, बिकॉज जो गवर्नमेंट जॉब्स होती हैं they are very, they have good amount of perks and allowances and all those things, and they give you a very, a very settled and secure kind of a job. So that's all for today this video. I hope you like the video. So kindly like, share, comment and subscribe to our channel. Join our Telegram channel. The link will be given in description. Thank you everyone.